हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BAN vs AFG full stats plus info, यानी कि बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच में जो फर्स्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेला जाएगा उस मैच के बारे में हम बात करने वाले हैं। डेप्थ एनालिसिस रहेगा, हेड टू हेड स्टैट्स भी देखेंगे, मैचअप्स भी देखेंगे और क्या यहाँ पे एक्सपेक्टेड है चीजें सभी देखेंगे, और पिच के बारे में वो चीजें बताऊंगा जो आपको कोई भी नहीं बताने वाला। सो दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आप यहाँ पे नए हैं, cric11forecast family में नहीं जुड़े हैं, तो फटाफट से यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ये काम करोगे तभी तो मजा मुझे आएगा दोस्तों। इसके साथ साथ वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी कर सकते हो और टेलीग्राम पे जुड़ना तो दोस्तों मस्ट है, क्योंकि अगर टेलीग्राम पे जुड़ोगे तभी ही आपको फाइनल अपडेट्स मिलेंगे। इस मैच के लिए मैं आप मैक्सिमम कोशिश करूंगा कि आपको जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं टेलीग्राम पे लास्ट तक देता रहूं। सो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और टॉप के कमेंट में भी मिल जाएगा। हमारा वेरीफाइड चैनल है जिसमें 1,85,000 से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं, सो जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएं। दोस्तों, इस मैच का वेन्यू रहेगा शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम ढाका। ढाका की जो विकेट है जनरली बहुत स्पिन लेती है। आपने देखा होगा यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आई थी वर्ल्ड कप से जस्ट पहले, और जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रहा था उससे पहले आई थी, न्यूजीलैंड भी आई थी और दोनों ही सीरीज हार के गई थी बांग्लादेश से। अब इतनी अच्छी टीम्स बांग्लादेश से हारी, ऑस्ट्रेलिया जो वर्ल्ड चैंपियन भी बनी, क्यों? क्योंकि बहुत स्लो विकेट था, स्पिन बहुत ज्यादा हो रही थी। यही जो सारे फायदे थे ये मिल रहे थे यहाँ पे बाकी विजिटिंग टीम्स के अलावा होम टीम को। और यही चीज यहाँ पे बांग्लादेश ने अब देखोगे रेगुलरली करी है, क्योंकि आपको बता दूं इनको इस बार क्वालिफायर खेलना पड़ा था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मेन राउंड में जाने के लिए, ताकि अगली बार उनको ना खेलना पड़े। उन्होंने ये सीरीज करी थी और अपने स्ट्रेंथ पे खेला था। अगर आप दोस्तों देखेंगे यहाँ पे इस मैचेस में अफगानिस्तान भी ऐसी टीम है जो स्पिन रखती है काफी हैवी। आपने जो देखा चट्टोग्राम की विकेट थी वो फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट करी थी, ग्रास थी। आपको याद होगा फजल हक फरूकी ने क्या किया था, शोरीफुल इस्लाम, मुस्तफिजुर, इन सबने रेगुलर विकेट्स निकाले थे, इवन टस्किन अहमद। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ढाका में रहती तो विकेट स्लो है, बट इनके जो हेड क्यूरेटर हैं गामिनी सिल्वा, उनसे कुछ भी जो आप पूछा गया है देख लो, उन्होंने कुछ भी मुंह नहीं खोला, कुछ नहीं बताया पिच के बारे में। मुझे लगता है उतना स्पिन नहीं होगा जितना नॉर्मली ढाका में होता है। हाँ, थोड़ा बहुत तो रहेगा, बांग्लादेश की विकेट है भाई, लेकिन जितना रहता है नॉर्मली उससे शायद थोड़ा कम। तो बेटर और न्यूट्रल आप थोड़ी सी विकेट मान सकते हो पहले के मुकाबले। बीपीएल में यहाँ जितने मैचेस हुए ऊपर से नीचे तक मैंने यहाँ पे लिखे हैं। मैंने हमेशा आपको एक ये यहाँ पे बताया था कि जो डे गेम होती है उसमें यहाँ हैवी स्पिन लेता है और जो नाइट गेम होती है उसमें रन्स बनते हैं। डे गेम होती है 1 बजे वाली और नाइट गेम रही थी बीपीएल की 6 बजे वाली। ये मैच आपको पता है दोनों के बीच में खेला जाएगा, तो कहीं ना कहीं फर्स्ट इनिंग्स में स्पिन एक्सपेक्ट कर सकते हो। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये डे गेम्स थी, डे गेम्स में स्कोरिंग देख रहे हो कम हो रही है, नाइट गेम्स में देखो स्कोरिंग ज्यादा हो रही है और स्पिन यहाँ पे काफी हैवी विकेट्स निकाल रहा है, आपके सामने है, ठीक है। ऐसे ही आप देखोगे night game runs, day game not runs, ठीक है, नाइट गेम डिसेंट रन्स। यहाँ पे एक टीम आप कह सकते हो लड़खड़ाई, देन यहाँ पे आप देखोगे जो ऑड गेम्स हैं जनरली डे गेम्स रही थी, ठीक है। लास्ट तक आप देख लो यहाँ पे थोड़ी सी जो विकेट है कह सकते हो न्यूट्रल ही रही थी, स्पिन हैवीली आ रहा था गेम में। टोटली 236 में से 122 फास्ट को, 92 स्पिन को, 22 यहाँ पे रन आउट हुए थे, ठीक है। अब हेड टू हेड की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं अब आपको बता दूं, मैचेस दोनों टीम ने टी ट्वेंटी में सेवन खेले हैं, चार अफगानिस्तान जीती है, दो बांग्लादेश। शायद आप हैरान होंगे कि बांग्लादेश ने कम यहाँ पे जीता है, अफगानिस्तान ने ज्यादा, और नो रिजल्ट गए हैं वन यहाँ पे, ठीक है। तो पहला मैच जब दोनों टीम्स का हुआ था बांग्लादेश जीती थी, बीच में चार बार अफगानिस्तान जीती और मोस्ट रिसेंट भी बांग्लादेश ही जीत के आई है। तो फोर टू रिकॉर्ड है। टॉप स्कोरर्स कौन रहे हैं देखते हैं। महमूदुल्लाह ने छह मैच में एक सौ अड़तीस रन किए, सत्ताईस दशमलव छह की एवरेज से, जिसमें उनकी कोई हाफ सेंचुरी नहीं है। मोहम्मद नबी छह मैच 125, उसमें एक हाफ सेंचुरी है, अस्सी रन की बहुत बढ़िया इनिंग्स इन्होंने खेली थी। शाकिब छह मैच में 123 है, तीस की एवरेज इनकी भी रही है, एक इनकी भी आपको हाफ सेंचुरी दिखेगी। यहाँ पे मुशफिकर रहीम छह मैच में 119, तेईस की एवरेज। हजरत अला जजाई दो मैच खेले, अड़तालीस रन किए। लिट्टन दास का रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा, लेकिन अब काफी एक्सपीरियंस हो गया है, बट फिर भी इन टीम के आगे थोड़ा सा जो टी ट्वेंटी में स्ट्रगल आया है। बट मैं कहूंगा कि लिट्टन दास इंपॉर्टेंट है भाई, जैसे आपको पता है उनका रिसेंट फॉर्म रहा है, प्लस ओडीआई में भी उन्होंने हंड्रेड किया है रिसेंटली। बॉलिंग में दोस्तों राशिद खान है जिन्होंने पांच मैच में बारह विकेट लिए हैं, शाकिब ने छह मैच में एट, मुजीब ने पांच मैच में सात, मोहम्मद नबी छह मैच में चार, करीम जन्नात ने यहाँ पे पांच मैच में चार, महमूदुल्लाह छह मैच में तीन और आफिफ हुसैन दो मैच में दो। बांग्लादेश की टीम थोड़ी सी मुझे लगता है ऐसी रहने वाली है, हालांकि ये टीम पास डेप्थ भी है। मेहंदी हसन जो इनके अच्छे क्वालिटी ऑलराउंडर है वो फाइव डाउन पे। दोस्तों ये ध्यान रखना, ये मेहंदी हसन मिराज नहीं है, दूसरे मेहंदी हसन है। काम ये भी राइट हैंड बैट्समैन और राइट आर्म ऑफ स्पिन भी करते हैं। जो ओडीआई सीरीज में आपको पहले मैच में मैन ऑफ द मैच होते दिखे थे और हर मैच में जिनको हमने लिया था, ये वोवले मेहंदी हसन नहीं है। लिट्टन दास यहाँ पे दोस्तों ओपनिंग करेंगे मुनीम शहरयार के साथ। मुनीम शहरयार जो जो मेरे साथ बीपीएल खेले उनको पता है, बहुत धाकड़ खेले थे, फॉर्च्यून बरिशाल की टीम में थे, इस टीम में शाकिब थे उसी टीम से ओपनिंग कर रहे थे और बहुत ही बढ़िया रेगुलरली खेल रहे थे। Then Mushfiqur Rahim experience, Mahmudullah experience, Afif Hossain कह सकते हो उनके फिनिशर, मेहंदी हसन, तस्किन अहमद, शोरीफुल इस्लाम, दो यहाँ पे आपको लेफ्ट आर्मर दिख रहे हैं, शोरीफुल और मुस्तफिजुर, और लेफ्ट आर्म स्पिन करेंगे नासूम अहमद। बांग्लादेश के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो, इसमें आप रिकॉर्ड देखोगे उनतीस की एवरेज रखते हैं यहाँ मुशफिकर रहीम, बाईस की एवरेज लिटन दास, अफीफ हुसैन इक्कीस की एवरेज। यहाँ पे नईम शेख भी हैं, एक लेफ्ट हैंडर टीम चाहे तो उनको भी खिला सकती है। यासिर अली हैं, अगर टीम यहाँ पे चाहे यार एक देखो कि उनको बल्लेबाज और चाहिए तो इनको भी टीम ला सकती है, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी यहाँ पे पांच मेन बॉलर हैं, प्लस शाकिब भी तो हैं, इस वजह से टीम चाहे तो चेंज करके यहाँ पे एक बल्लेबाज को भी खिला सकती है। उस केस में तस्किन या फिर शोरीफुल में से कोई प्लेयर बाहर बैठ सकता है। अभी दोस्तों अगर आप नोटिस करेंगे, मैंने शरियार की यहाँ पे फॉर्म भी लिखी है, जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस में जीरो, फोर्टी फोर, सैंतीस, इक्यावन और यहाँ पे फोर्टी फाइव रन किए हैं। हिटर हैं, पहली ही गेंद से हिट्स लगाने की कोशिश करते हैं, चौके लगाने की कोशिश करते हैं, बाउंड्री हिटर हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इनकी टीम में महमूदुल्लाह फिनिश करेंगे, शाकिब तो ऑल टाइम की है ही, बल्लेबाजी हो बॉलिंग हो उससे। मेहंदी हसन है, ठीक प्लेयर है, बल्लेबाजी से कम बॉलिंग से रोल ज्यादा रहता है। बाकी बॉलिंग में लेफ्ट आर्मर मुस्तफिजुर हैं, शोरीफुल हैं जो विकेट्स रेगुलरली निकालते हैं और आप देखोगे डेथ में बॉलिंग मुस्तफिजुर करते हैं तो सीवीसी के भी आपके लिए अच्छे दावेदार हैं, पर्टिकुलरली मिनी जीएल में, ठीक है। अभी दोस्तों हम अफगानिस्तान की टीम पे चलते हैं। अफगानिस्तान की टीम में एक हुकुम के इक्के आए हैं। कौन है वो हुकुम के इक्के? जो कि तीन से चार साल पहले अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेले थे, दरवेश रसूली। नाम अगर आपने नहीं सुना मैं आपको बता दूं, कुछ प्लेयर्स है जो मैं आपको शुरू से बताया करता हूं। हर्षल पटेल को मैं उसमें गिनना चाहूंगा, वेंकटेश अय्यर को, जबकि वो बड़े नाम नहीं थे तब हमने उनकी बात करी थी, आवेश खान को, उसमें एक नाम मैं और जोड़ रहा हूं, दरवेश रसूली, क्योंकि ये फ्यूचर है अफगानिस्तान की बल्लेबाजी का। मार्क माय वर्ड्स टुडे, क्योंकि चार साल बाद जब इसका सिलेक्शन प्लेयर का अस्सी परसेंट रहेगा तब मैं आपको ये बताऊंगा कि आपका भाई पीयूष ने पहले ही बोला था। ये मार्क माय वर्ड्स टुडे। बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है, फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड बहुत ही ज्यादा अच्छा, विकेट इजीली देता नहीं है। टी ट्वेंटीज में रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है, बट इनके पास बहुत कुछ है इंप्रूव करने को, एज इनकी साइड पे है। और फाइनली इनको अफगानिस्तान लेके ही मैं दो तीन साल से वेट कर रहा था कब रसूली यहाँ पे टीम में आने वाले हैं। Watch out for this guy, I don't know इस सीरीज में क्या करेंगे, बट होपफुली आप समझेंगे मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि फ्यूचर में आपको देखने को मिलेंगे। Hazratullah Zazai left hand batsman opening पे आएंगे, गुरबाज आएंगे इनके साथ ओपनिंग पे, right hand batsman wicket keeper. Third one day में बहुत अच्छी इनिंग्स खेली और अपनी टीम अफगानिस्तान को जिताया। नाजिबुल्ला जदरान है left hand batsman middle order में, नबी फिनिशिंग करेंगे, अजमतुल्ला उमरजाई हैं फास्ट करते हैं, करीम जनात भी फास्ट और बल्लेबाजी, रशीद खान बल्लेबाजी कर सकते हैं। मेन उनकी जो है उनकी स्ट्रेंथ बॉलिंग है, लेग स्पिन ऑफ स्पिन करेंगे मुजीब, लेफ्ट आर्मर्स दो टीम में फजल हक फरूकी और फरीद अहमद। तो दोस्तों जब हम अफगानिस्तान के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देखेंगे आपको हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड मिलेगा। दरवेश रसूली से स्टार्ट करते हैं, छब्बीस इनिंग्स में इनके पांच अर्धशतक है, सत्ताईस की एवरेज। आप देखोगे जजाई से थोड़ी कम है, दोनों ही जजाई से इनफैक्ट थोड़ी कम है, उस्मान गनी से भी कम है, बट इनके पास एज इनके साथ है। शॉट्स इनके बहुत धाकड़ होते हैं, चार हाफ सेंचुरीज, एक सेंचुरीज, मल्टी फॉर्मेट के जो इनके रिसेंट स्कोर्स है वो मैंने लिखे हैं, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्लास भी हो सकता है, लिस्ट भी, लेकिन इनकी ये रिसेंट फॉर्म रही है। बल्लेबाजी में गुरबाज इनकी काफी अच्छी आप कह सकते हो आतिशी पारी खेलने की उम्मीद कर सकते हो आप इनसे। यहाँ पे पूरा टैलेंट है इनके पास, कई बार विकेट जल्दी दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे बैकअप विकेट कीपर जजाई है, रिकॉर्ड इनका भी अच्छा है। अगर आप देखोगे Hazratullah Zazai left hand opener है, काफी अच्छा नाम कमा चुके हैं, ऑलरेडी दो शतक लगा चुके हैं। एक सौ एक, एक सौ साठ, एक सौ इकसठ का स्कोर तो आपको इनका याद ही होगा जो आयरलैंड के सामने आई थिंक इन्होंने मारा था। उस्मान गनी है, ये भी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन अभी मुझे लगता है टीम में जगह नहीं मिलेगी। देन ऑलराउंडर्स में नबी और जन्नत बहुत इंपॉर्टेंट है, करीम जन्नत का ध्यान रखना, बीपीएल में भी यहाँ पे खेले हैं, रिकॉर्ड अच्छा रखते हैं। और असगर अफगान जो कि रिटायर हो चुके हैं, उन्हीं के छोटे भाई हैं और एज इनके भी साथ है, बहुत यंग प्लेयर हैं, but good quality bowling allrounder, ठीक है। देन दोस्तों राशिद खान है, काफी काम के प्लेयर हैं, लेग स्पिनर, इसमें कोई शक ही नहीं है। मेनली आप देखोगे विकेट्स इनकी जो होती है बहुत बड़ी बड़ी विकेट्स निकालने की भी जो इनकी स्ट्रेंथ है, इसी वजह से इनको आप कह सकते हो अफगानिस्तान का मेन प्लेयर। मुजीबुर रहमान है, ऑफ स्पिन करेंगे, केज अहमद है, लेग स्पिन करेंगे अगर खेलते हैं तो। Farid Ahmad left armer, left arm orthodox Sharifuddin Ashraf जो कि बल्लेबाजी भी कर लेते हैं।
निजात मसूद को ऐड किया गया राइट आर्म मीडियम पेसर और फजल हक फरूकी काफी नाम करा रहे हैं, आईपीएल में आ चुके हैं, सनराइजर्स की टीम में ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया था। तो हम दोस्तों देखेंगे प्लेयर मैचअप्स। पहले बांग्लादेश के बल्लेबाज अफगानिस्तान के बॉलर्स के आगे। सबसे पहले आपको नाम दिखेगा लिट्टन दास का, ठीक है। राशिद के आगे वनडे में उन्होंने एक बार विकेट दिया, टी ट्वेंटी में कुछ खास मैचअप नहीं है। मुजीब के आगे टी ट्वेंटी में तीन बार आउट है, मोहम्मद नबी के आगे एक बार आउट है। तो इनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है मुजीब, जो कि ओपनिंग भी करेंगे बॉलिंग से, हालांकि ओडीआई में वो ठीक खेले थे मुजीब को। Then Munim Shahriar कोई मैचअप नहीं है, मैंने देखे भी क्योंकि मुझे लगता है शायद करीम जनत के सामने मिल जाए, दोनों बीपीएल में क्या पता इस बार फेस ऑफ हुआ, बट नो फेस ऑफ, ठीक है। शाकिब अल हसन देखोगे रशीद के आगे एक बार आउट है, दो बार वनडे में, एक बार टी ट्वेंटी में। तो यहाँ पे मुजीब देखोगे ऑफ स्पिनर हमेशा आउट कर सकता है एक लेफ्ट हैंडर को। फर्स्ट ओडीआई में भी मुजीब ने ही शाकिब को आउट किया था। तीन ओडीआई की सीरीज ऑलरेडी हो चुकी है, टू वन से बांग्लादेश जीती थी, लेकिन मुजीब ने उस मैच में आउट किया था शाकिब को। नबी के आगे जीरो विकेट, करीम जनत के आगे दो विकेट है। और इस बीपीएल में इसी साल आप लास्ट मंथ का रिकॉर्ड देखो, एक गेंद लगी थी बस उस मैच में करीम जनत को इनको आउट करने के लिए, पहली ही गेंद पे आउट कर दिया था। बताया क्या किसी ने आपको? मैंने बताया, ठीक है। अब मुश-, तो मुशफिकर रहीम की अब दोस्तों बात कर लेते हैं। तो मुशफिकर रहीम का अगर आप देखेंगे तो यहाँ रशीद खान के आगे दो बार विकेट है, मुजीब के आगे विकेट नहीं है लेकिन स्लो खेले हैं, काफी ज्यादा लो आप कह सकते हो स्ट्राइक रेट रखते हैं। मोहम्मद नबी के आगे एक बार, करीम जनत के आगे भी एक बार विकेट है, जबकि महमूदुल्लाह का देख लो, रशीद के आगे, नबी के आगे और करीम जनत के आगे एक एक बार विकेट है। अभी दोस्तों अगर अफीफ हुसैन की बात करें, रशीद के आगे एक बार विकेट है, मुजीब के आगे जीरो बार, वैसे तो नबी के आगे एक बार आउट हुए हैं लेकिन वनडे में भी हुए हैं, और कब हुए हैं? इसी सीरीज में हुए हैं दोस्तों। तो ये टीएस का मतलब दिस सीरीज ओनली, जो कि अभी वनडे के फॉर्मेट में हुई थी। अफगानिस्तान के बल्लेबाज अब बांग्लादेश के बॉलर्स के आगे देखेंगे। जजाई देखोगे सिर्फ शाकिब के आगे आउट हुए हैं, बाकियों के आगे ठीक खेले हैं, पर्टिकुलरली मुस्तफिजुर के आगे। हालांकि इन स्विंगिंग गेंद पे कभी-कभी यॉर्कर पे ये स्ट्रगल करते हैं। आपको याद होगा जो हमने शाहीन अफरीदी की बात करी थी वही आपको पीएसएल में दिखा था, तो मुस्तफिजुर भी आउट कर सकते हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज देखोगे मुस्तफिजुर रहमान को दो बार आउट यहाँ पे हो चुके हैं, कर नहीं चुके, हो चुके हैं, ध्यान रखना। और शाकिब अल हसन भी हो कर चुके हैं यहाँ पे रहमानुल्लाह गुरबाज को। पीयूष भाई आपको क्या हो गया है यहाँ पे, रहमानुल्लाह गुरबाज तो बॉलिंग करते ही नहीं बिल्कुल, मुस्तफिजुर ने इनको दो बार किया और शाकिब ने इनको एक बार किया है। बाकी दरवेश रसूली के कोई खास मैचअप नहीं है, ठीक है, अभी नए प्लेयर हैं लेकिन धाकड़ प्लेयर है, मैं बार बार बता रहा हूँ। नाजिबुल्लाह ज़दरान देखो लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं, टस्किन अहमद के आगे दो बार आउट हुए हैं, मेहंदी हसन ऑफ स्पिनर के आगे दो बार आउट हुए हैं, शाकिब के आगे भी दो बार आउट हुए हैं टी ट्वेंटी में भी और दो बार वनडे में भी। नबी देख लो एक बार शाकिब के आगे आउट टी ट्वेंटी में, तीन बार ओडीआई में, मुस्तफिजुर के आगे एक बार आउट, रशीद खान शाकिब पे तीन बार आउट, ठीक है, और मुस्तफिजुर पे तीन बार आउट, दोनों का टी ट्वेंटी ओडीआई मिला के बताया है। करीम जनात का कोई खास मैचअप नहीं है, बट फिर भी जो था मैंने लिख दिया। सो, दोस्तों जब आप अपनी टीम क्रिएट करने आएंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में कुछ धाकड़ खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। सबसे पहले लिटन दास है, then Rahmanullah Gurbaz, Mushfiqur रहीम, ठीक है, मुशफिकर रहीम के बाद जजाई और नूरुल हसन। अब देखो विकेट कीपिंग आपको करते दिख जाएंगे गुरबाज और रहीम। लास्ट मैच में गुरबाज ने शतक किया, पिछले मैचेस में उसमें आप देखोगे जो थर्ड वनडे था उसकी बात करो, और उससे पहले लिटन दास ने सेकंड वनडे में शतक किया, मुशफिकर ने भी उसी मैच में अस्सी रन कर दिए थे। तो तीनों यार काम तो कर सकते हैं, ये चीज तो आप ऑलरेडी देख चुके हो। विकेट कीपिंग गुरबाज और रहीम करेंगे, क्रेडिट भी सबका सेम है। सो ये जो सेक्शन है ये मैच डिसाइडिंग सेक्शन है मुझे लगता है।
मैंने क्या किया दोस्तों, अभी अपनी टीम में गुरबाज को लिया है और साथ में यहाँ पे अब मैं बल्लेबाजी सेक्शन पे जा रहा हूँ, बाद में आएंगे हमें बांग्लादेश का किस प्लेयर को विकेट कीपिंग कैटेगरी में लेंगे। बल्लेबाजी में आपके पास जो ऑप्शन है Hazratullah Zazai left hand batsman opening पे आएंगे, Najibullah Zadran again left hand batsman two down पे आएंगे अफगानिस्तान से, टू से थ्री डाउन आप कह सकते हो, ठीक है। अफीफ हुसैन है, फिनिशिंग करेंगे बांग्लादेश के लिए, थोड़ी सी पार्ट टाइम स्पिन भी कर लेते हैं, ये सीरीज इनके लिए अच्छी गई है। नईम शेख खेलते हैं तो जनरली ओपनिंग या वन डाउन ही आते हैं, वैसे अभी देखा जाए तो रिसेंटली टी ट्वेंटीज में इन्होंने ओपनिंग करी है बांग्लादेश के लिए, और देखा जाए तो स्कोरिंग भी इन्होंने करी ही है, ऐसी बात नहीं है खराब प्लेयर नहीं है, बट अब इनके पास शहरयार भी हैं, हो सकता है एग्रेसिव स्टार्ट के लिए उनको खिलाया जाए। तो बल्लेबाजी में दोस्तों जो ऑप्शंस है उसमें आपको रसूली सबसे ज्यादा डिफरेंशियल मिलेगा, जो ग्रैंड लीग में तो फोरकास्ट फैमिली ट्राई करेगी ही, लेकिन स्मॉल लीग में हम यहाँ पे जजाई, नाजीबुल्ला और यहाँ पे देखेंगे कि भैया कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं, उस हिसाब से सिलेक्ट करेंगे। शहरयार खेलते हैं तो वो, नईम शेख खेलते हैं तो वो, लेकिन अभी आपको पता है अफीफ हुसैन जितना सिलेक्शन है उन्हीं को हम ले लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम चांसेस है अगर बांग्लादेश चेस करती है तो मैं उनका ओपनर ही कोई प्रेफर करूंगा, शहरयार और शेख जो भी खेलते हैं उसको। ऑलराउंडर्स में दोस्तों शाकिब अल हसन आंखें बंद करके ले लो, ठीक है, मेन बॉलर है, मेन बल्लेबाज है, कोई भी मैच हो आपको मैक्सिमम लोगों के कप्तान दिखेंगे, क्योंकि ये हैवी ड्राइवर है, मतलब अब गाड़ी तो नहीं चलानी लेकिन लॉन्ग ऑफ पे ड्राइव मार सकते हैं, ऑफ ड्राइव मार सकते हैं, कवर ड्राइव मार सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है शाकिब अल हसन। मोहम्मद नबी को भी टीम में लेना जरूरी हो जाता है, मोहम्मद नबी आपके लिए ऑफ स्पिन करेंगे। लास्ट वनडे जो था उसमें बहुत लोगों ने इनको ड्रॉप किया था और इनकी दो विकेटों ने ही मुझे वो मैच जितवाया था और उम्मीद करता हूँ फोरकास्ट फैमिली को भी। बल्लेबाजी भी काफी स्ट्रांग है, नबी का टी ट्वेंटी में रोल बड़ा हो जाता है, मैं मानता हूं कि थोड़ा सा फॉर्म अच्छा नहीं रहा, लेकिन Mohammad Nabi still very crucial and important player, क्योंकि ये इंपैक्ट प्लेयर है। देखो थर्ड मैच में ही इन्होंने परफॉर्मेंस दिया और इनकी टीम जीत गई। महमूदुल्लाह रियाद हैं, यार बहुत ही अच्छे फिनिशर हैं, कुछ कुछ ओवर भी कर सकते हैं स्पेशली लेफ्ट हैंडर्स के आगे, और जजाई हैं, नाजिबुल्लाह हैं, तो कहीं ना कहीं इनको मौके मिल सकते हैं बॉलिंग के, ठीक है। बट अभी मैंने महमूदुल्लाह को नहीं लिया, मैंने लिया है करीम जनत को, जो कि काफी अच्छे ऑलराउंडर मुझे लगता है, बॉलिंग के साथ बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, ठीक है। तो इनको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। देन दोस्तों आप पास करीम जनत के अलावा यहाँ पे मेहदी हसन है, ये भी अच्छे ऑफ स्पिनर है जो बल्लेबाजी कर लेते हैं। थोड़ा डाउट है मुझे खेलेंगे कि नहीं, बट 90% खेलेंगे ही, ठीक है। अजमतुल्लाह ओमरजाई भी जनत की तरह राइट आर्म मीडियम पेस और बल्लेबाजी कर लेते हैं, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, कोई रोक टोक नहीं है। बॉलिंग पे आ जाता हूं दोस्तों, जहां राशिद तो हमें लेने ही है, मेन बॉलर है, मुस्तफिजुर भी हमें लेने ही है। अपनी अपनी टीम के बेस्ट बॉलर्स अगर आप देखोगे, अफगानिस्तान से रशीद और मुस्तफिजुर बांग्लादेश से, ये स्पिन करते हैं लेग स्पिन, ये करते हैं लेफ्ट आर्म फास्ट, दोनों को लेके चलो ग्रैंड लीग में, दोनों को सीवीसी भी कर सकते हो, स्मॉल लीग में भी कर सकते हो। फजल हक फरूकी बहुत ही बढ़िया लेफ्ट आर्मर है अगेन। इस सीरीज में तीनों मैचेस में तमीम इकबाल को वनडे में उन्होंने आउट किया, ये इनकी क्लास दर्शाता है, कप्तान को तीनों मैचेस में आउट करना। अगर हल्की सी घास हुई तो ये बहुत काम आ सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया है। मैंने यहाँ पे दोस्तों लिया अपनी टीम में तस्कीन अहमद को, जो कि अगर थोड़ी सी भी घास हुई अगेन फजल हक फरूकी की तरह ये भी विकेट्स निकाल सकते हैं। अभी मैंने इनको ले लिया। अब देखो मेरे पास नाइन क्रेड है, या तो मैं मुजीब को ले सकता हूँ यहाँ पे, या नसूम अहमद अगर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खेलते हैं बॉलर तो नसूम अहमद बहुत अच्छे स्पिन बॉलर है, हालांकि अफगानिस्तान स्पिन खेल लेती है, बट नसूम को यहाँ पे ढाका में बहुत विकेट्स मिली आपको ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की सीरीज तो याद होगी ही। शरीफुद्दीन अशरफ यहाँ पे left arm orthodox, leg spinner Qais Ahmad, ये भी अच्छे ऑप्शन है, बट खेलने के चांसेस कम है थोड़े। Farid Malik again left armer, then यहाँ पे निशान मसूद है और यहाँ पे शोहिफुल इस्लाम को भी डाल दिया, शोहिदुल इस्लाम को इनफैक्ट ये भी बॉलिंग करते हैं फास्ट। अभी इनका रिकॉर्ड आपको बता दूं, आई थिंक इस बीपीएल में मैंने लिखा हुआ है जब मैंने आपको स्टैट्स दिखाए थे, इफ आई एम राइट आठ मैच में चौदह विकेट्स हैं, विच इज वेरी गुड। तो यहाँ फाइनल पिक आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो, मेहंदी हसन भी है, लिटन दास है, मुशफिकर रहीम है, लेकिन मैं अभी मेहंदी हसन के साथ गया हूँ। पीयूष भाई इतना बड़ा रिस्क, बांग्लादेश के दो दिग्गज आपने यहाँ पे ओपनर्स को ड्रॉप किया। ओपनर तो देखो अफीफ हुसैन की जगह हमें पता लग जाएगा कौन है, ले लेंगे, लेकिन गुरबाज की जगह यहाँ लिटन दास को लेना भी सेफ है, आप ले सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। ये डिसीजन मुझे भी लेना है। मुशफिकर, लिटन दास और गुरबाज ने, अगर तो यहाँ पे बांग्लादेश चेज है फिर तो मैं लिटन दास और गुरबाज में से किसी को लूंगा। अगर बांग्लादेश बैट फर्स्ट है तो मुशफिकर रहीम इंपॉर्टेंट हो जाएंगे दोस्तों, ये चीज़ भी देख के चलना। फॉर द टाइमिंग मैंने अपनी टीम में गुरबाज को लिया, लेकिन मेरी टीम में हाई चेंजेस हो सकते हैं, सो प्लीज़ इसको कंफर्म मत मानना, हाई चेंजेस हो सकते हैं। अगर आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने बॉलर जो है चेंज किए हुए हैं, फजलक फरूकी नहीं है तो यहाँ पे ओपनर भी बांग्लादेश के नहीं है, जबकि दोनों में से मोस्ट लाइकली एक तो चलेगा ही। तो थोड़ा सा आप कह सकते हो कि हमारी फाइनल टीम में चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने टेलीग्राम का लिंक रख के दिया हुआ है, टॉप के कमेंट में, सबसे ऊपर के कमेंट में भी लिंक रख के मैंने दिया हुआ है। तो आप फटाफट से क्या करेंगे, लिंक से हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएंगे। यूट्यूब पे नहीं किया सब्सक्राइब तो वेट किस बात का है दोस्तों, जल्दी कर लो, क्योंकि आज आपके लिए दो टेस्ट मैचेस की वीडियो भी प्लान्ड है और वुमेन मैच की भी वीडियो प्लान्ड है, क्योंकि वुमेन्स वर्ल्ड कप स्टार्ट हो रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो उसी की रहेगी। चलिए मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में।